पंजाब के जिलाब बर्णाला के गाउन नारायन गड़ सेहियां के एक गरीब परिवार का बच्चा जो की चार साल पहले दर्बार साहिब अमरत्सर में लापता हो गया था आज करीब चार साल बात बल्विंदर सिंह नाम का बच्चा एक समा सेवी संस्था की मदद से परिवार को मिल सका है बच्चे के घर पहुँशने से पूरे परिवार में खुशी का महौल है लापता हुए बच्चे को गुजर समुदाय के लोगों द्वारा अपने घर में बंदी बना कर भैसों को संभालने के लिए जबरन काम करवाया जा रहा था बच्चा बलविंदर सिंग किसी तरीके से जान जुडा कर भाग निकला और एक समा से विसंस था सहारा सेवार सोसाइटी अनाथा अश्रम भोयवाल अमरत्सर को मिल गया जिनोंने बच्चे से पूछताश कर बच्चे को परिवार के हवाले कर दिया बता दें की बच्चा बलविंदर सिंग दिमागी तोर पर भी कमजोर है बलविंदर जिस समय लापता हुआ था उस समय उसकी उम्र करीब 13 साल थी बच्चे बलविंदर के सिर पर पिता का साया भी नहीं है और बच्चे की मा लोगों के घरों में काम कर अपने बच्चे का प पता हुए बच्चे बलविंदर सिंग ने बताया कि वह चार साल पहले अपनी परिवार के साथ दर्बार साहिब माथा टेकनी गया था और दर्बार साहिब के कुछ लोग उसको अपने साथ ले गए थे वह लोग उसे अपने घरों में बंदी बना कर घर में रखी भैसों को सं बच्चे ने बताया कि किसी तरह वहां उन लोगों से अपनी जान छुड़वा कर भागने में काम्याब हो गया जिसके बाद वह सहरा सोसाइटी के पास चला गया जिनों ने उसे उसके गाउं नारायन गर से यां उनके परिवार से मिलवाया रजिस में शुटाई हों यहां खौंजी गाची है जिसके झाट थोड़ा चली रहे और दू बाद बंदे आए जो चोख ले बागे बारी अचा ते उत्दे मंटा शी एक टी शेबा करना अज्ट प्याबर शीगा ते ओगणा बी तो इते बाइजा में सेबा करना ते बैस बाराई बासम करनी उठाए सिगा जी तो तो मैं टाइन में पुस्ट जाते बास सूथ हूंगा निगाल लागा चो आँ जी कम बस गोई पुड़ी दरते पठेंदा जी रोटी पढ़ी तेन टाइम मेल दाए सिग पैसे पैसे शोड़ी और जोड़ी गए जी जी नहीं कर दाए इस्ट परह आए जी थे अन्ले जी चार साल दिसा जी करती सी नहीं मैं दश जी बंदे थोड़ी मरी मुटे जी ति में माड़ा जाक्यों बंदे आई कितना तुह ही आई उहा जाए कि बहु लेन आई सिगे मेल लाई सिगे त भीके डंबंदा जी डेरियर जी ते उदी मैं क पूरी परसीर हो जहें चितनी अली जी मिन भी उत्थे मैं के खिरेका रंजा इस ते मैं को बंदा एक गगोमालदा जूनाड़ लग गया है ती अप्र भी नहीं एक अगण लाती पिर ओंट ब्हुता तंक कर दिया तो भी मेरे कोड़ी आया फिर में अगा इस मौके पर बलबिंदा सिंग की मा मंजीत कॉर ने अपने पुत्र के घर आने पर खुशी जाहिर की और उसको घर पहुचाने वालों को धन्यवाद दिया इस मौके पर बलबिंदा सिंग के ताया बकतौर सिंग और चाचा बिट्टू सिंग ने बताया कि चार साल पहले वह लोग संगत के साथ दर्वार साब माथा टेकने के लिए गए थे जहां से बलबिंदर को कोई व्यक्ती अपने साथ ले गया और लापता होने के बाद उन्होंने बलबिंदर के बहुत खोच खबर भी की परंतु बच्चाओं नहीं मिला जिसके बाद उन्होंने अम्रत्सर के इलाके में पोस्ट चपवा कर भी लगवाए परंतु बलबिंदर के बारे में कुछ भी पता नहीं चल सका अगे पास बूल के लेक लेके गए ती अंगट उप दबारा भी गड़ी लेके गए हो फेर भी नी मल्या है फिर दूबारा इस्तियार कटाए ले तारे उद्दर एड़ एचा खाल राता को बहुत दूर चाक फेर भी नीक ते लब्या उस्तों बाद फेर जिदों हम हम के हट अच्छों पेंडों पावलक ने माडे मोटे दासा भी जाप पंजाब ऐसे भी कठे करें वी मगर जामा भी पालांगे फे भी यह लब्या नी एक ते अन्जान बंदया को ले चला गया उन्हान बंदी बना के गवाकुड़ाश्टों ने रहे पठ्छे बढ़ों दे रहे त अच्छे उन्हें फेर अस्वार आकला बुन देता है तो तो अच्छे उन्हें पर इनू काल चाट गें जड़ा दो मिने मुंडे बंदय ने काम कराया व पैसे भी यह ले जार पांस्टा जिनाओने दता ना वी यह करे फड़ागे आस्ता है कि इस भी लब्या पैसे कठे का अच्छे परके कोई सो पजा भी जड़ा भी देवगा पाई नू लब आंगे मुंडे नू पूरा जोर लाया लब बॉन ओहन जे सानुपता हुए ता ही लए जाओंदे ब्या साटा मुंड़ा रक्की बठा इसादे ही उन्हें पते इन लगे ना रहें विचार इन सदा आर आप ऐसे फ्राद हो कि चुछिए इदा सारा शर्णामा बरनाला भी पता है नू इन्हों भोगे दाजी पता भी साटे नेड़े आ इन्हों जा रहा है कोड़ा पता भी साटे नेड़े पहन दा अठो पूरे खोशाज पूरी खोशी है जी मुखशी के में आवे और वह गब बर सारा फेरा कहने 500 कहने 1000 के तेने भी यहों देते तेल बागते फेरा बहुत दूर देकका मूटर हैंक लान गड़िया दे लब या मैं राडा साब भी एक कहमत पूरे दे मुदेनू लेकर राडा साब भी गयां एदी खातर ने क्या मेरा वी पती जा लागता है इदा प्य दूरा दमागता सिद्धा होन जे अएता होना यही दासादा भी किते रख्या के में रख्या ओता ही अपने जम्याना पाँ ओक होर भी दच्छा जी भी से साता पर बारानों होर भी जवाख मलाया उनना ने बीरो रिपोर्ट डी फाइफ चैनल हिंदी